दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं moong dal ki kachori. उसके लिए हमने यहाँ पे दो कप जितना मैदा ले लिया है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जितना नमक और थोड़ा सा तेल। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों, हमें इसे तब तक मिलाना है जब तक ये पूरा मिक्सचर कुछ इस तरह से बाइंड नहीं हो जाता। ये देख सकते हैं आप कुछ इस तरह से। अगर आपका मिक्सचर कुछ इस तरह से बाइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा और तेल डाल दीजिए। हमारा मिक्सचर यहाँ पे बाइंड हो रहा है इसलिए हम तेल नहीं डाल रहे हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। दोस्तों, हमें इस मिक्सचर का एक सॉफ्ट डो बनाना है, इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी एडजस्ट करते जाएंगे। दोस्तों, हमारा डो यहाँ बन चुका है। अब हम इस पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे एक और बार अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे 20 से 30 मिनट तक ढक के रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब हमने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। इसमें हम डालेंगे एक कप जितनी मूंग दाल और इसे पाँच से आठ मिनट तक अच्छे से बॉईल करने के लिए रख देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मूंग दाल अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब हम इसका पूरा पानी निकाल देंगे। यहाँ हमने एक बोल ले लिया है और एक छन्नी ले ली है। अब हम इसे डायरेक्ट उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हमने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जितना पिसा हुआ खड़ा धनिया, आधा चम्मच जितनी सौंफ पिसी हुई। इसमें हम डालेंगे चुटकी भर हींग। अब हम इसमें डालेंगे गार्लिक का पेस्ट, थोड़ा सा अदरक का पेस्ट। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसमें हम डालेंगे एक चॉप की हुई हरी मिर्च, इसमें हम डालेंगे बॉईल की हुई मूंग दाल। अब हम कुछ मसाले डाल देंगे इसमें। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितनी शक्कर। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जितना जीरा पाउडर और आधा चम्मच जितना आमचूर पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना बेसन। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मूंग दाल का मसाला यहाँ बन चुका है और जो हमने डो रखा था रेस्ट करने के लिए वो भी अच्छे से रेस्ट हो चुका है। अब हम इसे एक और बार अच्छे से मसल लेंगे और इस डो के हम दो हिस्से कर देंगे कुछ इस तरह से, और इसे हम कुछ इस तरह से स्ट्रेच कर लेंगे और इसके हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे कुछ इस तरह से। अब हम इन पेड़ों में मूंग दाल का मसाला भर देंगे। यहाँ हमने मूंग दाल का मसाला ले लिया है। अब हम इस पेड़ों को अच्छे से पहले मसलेंगे कुछ इस तरह से। अब हम इसे कटोरी का शेप दे देंगे और इस पर थोड़ा सा आटा और लगा लेंगे हम। हम इसे इसलिए लगा रहे हैं यहाँ बीच में ताकि जो हमारा कचौड़ी का मसाला है वो तलते वक्त फूट ना जाए और इसका मसाला बाहर ना निकल जाए। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको भी फॉलो करना है। अब हम इसे मसाला भर देंगे कुछ इस तरह से। आपको पहले इसका एक बॉल बनाना है मसाले का और फिर इसके अंदर डालना है।
और कुछ इस तरह से आपको इसे पैक करना है। आपको इसको एक बॉल का शेप देना है कुछ इस तरह से, और जो ऊपर का थोड़ा सा आटा होगा आपको उसको निकाल देना है। कुछ इसी तरह से आप दूसरे पेड़े भी बना लीजिए। अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई में तेल पहले से ही गर्म करके रखा हुआ है। दोस्तों हमने यहाँ पे तेल को मीडियम हाई फ्लेम पे गर्म किया हुआ है। आपको भी तेल को पहले से ही गर्म करके रखना है। अगर आप ठंडे तेल में kachori को डालेंगे तो आपकी जो kachori है वो पूरा तेल पी लेगी और पूरी ऑयली हो जाएगी। दोस्तों अगर आपका तेल ज़्यादा गर्म हो जाए तो आप फ्लेम ऑफ करके फिर kachori डालिए उसमें और उसके बाद आप फ्लेम को हाई कर दीजिए। और एक और चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जब आप kachori को तेल में डालें तो आप पहले उसे कटोरी का शेप दे दीजिए, उसके बाद आप उसे तेल में डालिए। दोस्तों यहाँ kachori बन चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.